नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। बात करेंगे ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त के एडिटोरियल सेशन की और स्टार्ट करेंगे इस मोटिवेशनल कोट के साथ। All power is within you, you can do everything and anything. सारी पावर आप में है, सारी ताकत, सारी शक्तियां आप में हैं, आप चाहें जो कर सकते हैं, आपके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। Ashish Classes App को डाउनलोड कर सकते हैं आप, यहाँ पर बहुत सारे पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं। एक हम वेंसडे से बैच स्टार्ट करेंगे The Hindu Editorial का, उसका रजिस्ट्रेशन ओपन है, आप वहाँ पर जाकर देखें, विजिट करें और जो भी कोर्स आपके लिए उपयुक्त हो उसे आप बाई कर सकते हैं। वोकेबलरी ई बुक भी उपलब्ध है, साथ ही डिफेंस सर्विसेज के लिए, एयरफोर्स और नेवी के लिए पेपर सेट्स भी यहाँ पर उपलब्ध हैं। इसी ई बुक सेगमेंट में आप जाकर देख सकते हैं। न्यूज़ हेडलाइंस से स्टार्ट करेंगे तो पहली हेडलाइन है Pakistan denies Dawood Ibrahim's presence in its territory. Territory का मतलब होता है क्षेत्र, तो पाकिस्तान ने इनकार कर दिया है इस बात से कि दाऊद इब्राहिम उसकी क्षेत्र में है, ठीक है। तो पाकिस्तान में ही दाऊद इब्राहिम रहता है, इस बात से पाकिस्तान ने इनकार किया। डिनाई का मतलब इनकार करना। दूसरी हेडलाइन है I understood that Kamal Nath and Digvijay Singh would ruin the Congress in a few months says Scindia. Scindia ने कहा कि मुझे पता था, मैं समझ, मुझे इस बात का आभास था कि कमलनाथ और दिग्विजय सिंह हैं वो कुछ ही महीनों में कांग्रेस को बर्बाद कर देंगे। ये सिंधिया, ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं, उन्होंने ये बात कही है। रुइन का मतलब होता है बर्बाद करना। Mild tremors observed in Kutch. Tremors जो शब्द है इसका मतलब भूकंप होता है। आप शुक शेक, शुक शेकन जो फॉर्म आप चलती हैं उससे आप इसको रिलेट कर सकते हैं। ट्रेमर का अर्थ क्वैक ले सकते हैं, ठीक है। ऑब्जर्व का मतलब यहाँ पे महसूस किए गए, तो कच्छ जो जगह का नाम है वहां पर हल्के भूकंप के झटके महसूस किए गए। माइल्ड का मतलब होता है लाइट, माइल्ड का मतलब लाइट, ठीक है। तो आज का जो एडिटोरियल है फैलिंग on fires, यहां से हम स्टार्ट करेंगे। सेशन को एंड तक देखिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर आपको पसंद आता है, आपको समझ में आता है तो निश्चित रूप से लाइक करके जाइएगा। फैलिंग on fires का मतलब ये है कि देखो इन दिनों के अंदर, खास करके 2020 की अगर बात करें और बात करें जो ये लॉकडाउन लगा था या कोरोना वायरस महामारी ने पूरे विश्व को जकड़ लिया था, तो भारत की अगर बात करें तो उस उन दिनों में, लॉकडाउन के दिनों में जब सब कुछ बंद पड़ा था, उन दिनों के अंदर जब फिर से स्टार्ट किया गया, रिज्यूम की गई सर्विसेज, तो बहुत सारी आग की घटनाओं से सामना हुआ। तो यहाँ पर उसी को लेकर आर्टिकल है। फैलिंग on fires का मतलब है कि आग की बहुत सारी दुर्घटनाएं यहाँ पे हुई हैं, तो उन उस आग वाले मोर्चे पर, ठीक है, आग लगने वाली जो घटनाएं हैं उन स्थितियों में देखकर अगर देखें तो उस बेसिस पर हम असफल रहे हैं, ठीक है। तो फैलिंग on fires का मतलब आग की जो घटनाएं घट रही हैं उस मोर्चे पर, उस मुद्दे पर हम असफल रहे हैं। आइए करते हैं start. A fire in a hydro electric station. Hydro electric मतलब जल विद्युत, ठीक है, जल से बिजली बनाने का जो संयंत्र होता है उसको हाइड्रो इलेक्ट्रिक कहते हैं। अ फायर, एक आग। वैसे तो फायर से पहले कोई आर्टिकल लगना नहीं चाहिए, लेकिन ये खास उस आग की बात कर रहा है जिस पर यह एडिटोरियल बेस्ड है, इसलिए अ फायर दे रखा है। तो एक फायर जो कि एक हाइड्रोक्लोर हाइड्रो इलेक्ट्रिक स्टेशन पर, वो स्टेशन जो कहां पर स्थित है, लोकेटेड स्थित है, क्लोज के साथ टू लगता है, unlimited quantities of water, unlimited असीमित, क्वांटिटीज मात्रा, ऑफ वाटर पानी की। तो एक आग जो वहां लगती है उस स्टेशन पर लगती है, उस जल विद्युत स्टेशन पर लगती है जो कि असीमित जल के भंडार के नजदीक स्थित है। तो ये जो घटना है would seem to be a contradiction, contradiction मतलब विरोधाभासी। तो ये ऐसा प्रतीत होगी कि जैसे विरोधाभासी हो। भी आग पानी में आग कैसे लग सकती है, या पानी के नज़दीक बहुत सारी, मतलब बहुत सारा पानी जहां पे है वहां पर आग कैसे लग सकती है, नहीं, यहां पर आग वहीं लगी है जहां पानी की बहुत ज़्यादा मात्रा थी। तो ये जो घटना घटी है ये ऐसा लग सकता है, सीम मतलब प्रतीत हो सकता है कि ये कॉन्ट्राडिक्शन है, विरोधाभास है। ठीक है, आगे कहना चाह रहा है but as the deadly blaze, deadly घातक, फैटल को बोल सकते हैं डेडली, क्या यूज कर सकते हैं फैटल, या फिर क्या यूज कर सकते हैं लीथल। तो द डेडली ब्लेज, तो जो घातक या जानलेवा, ब्लेज का मतलब आग की लपटें, इसको इन्फर्नो बोल सकते हैं, कॉन्फ्लेग्रेशन बोल सकते हैं। ठीक है, ब्लेज के लिए आप इन्फर्नो शब्द का यूज कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप कॉन्फ्लेग्रेशन कह सकते हैं, आग की लपटों को ही बोलते हैं, भीषण आग को बोलते हैं। तो जो जानलेवा लपटें हैं आग की in the Srisailam power plant, ये उस पावर प्लांट का नाम है जहां विद्युत निर्माण का काम होता है। शोज ये दिखाता है। अब डेडली ब्लेज जो है ये सब्जेक्ट है, इसको देखकर शोज है, ये दिखाता है the risk is very real, कि जो खतरा है वो बहुत ही वास्तविक है, वास्तव में खतरा है। ठीक है, तो यहां पे ये क्या कहा कि जो आग लगी हाइड्रोइलेक्ट्रिक स्टेशन पर, वो स्टेशन जो कि असीमित जल के भंडार के बिल्कुल नजदीक स्थित है, तो ये जो फायर है ये ऐसा लगेगा कि ये विरोधाभासी है, लेकिन यहां जो जानलेवा आग लगी है श्रीशैलम पावर प्लांट में वो दिखाती है, तो शोज इसको देखकर है। The risk is very real, की रिस्क जो है बिल्कुल वास्तविक है। द रिस्क को देखकर इज है, तो अ फायर को देखकर वुड है, द डेडली ब्लेज को देखकर शोज है, द रिस्क को देखकर इज है। ठीक है, सब्जेक्ट हमने समझ लिया। नाइन पीपल, नौ लोग, इंक्लूडिंग फाइव इंजीनियर्स, जिसमें पांच इंजीनियर्स भी शामिल हैं। अच्छा, इंक्लूडिंग से आप जोड़ते हो जब भी दो सब्जेक्ट्स को, तो पहले वाला सब्जेक्ट फोकस करके ही आपको वर्ब लगानी होती है। इसी कारण से नाइन पीपल ही यहाँ पे सब्जेक्ट मैंने हाईलाइट किया है। तो जिनमें पांच इंजीनियर्स भी शामिल थे। पेरिश्ड, पेरिश का मतलब मर जाना, तो डाई, बी किल्ड, डिसीज या बी लॉस्ट। तो यहाँ पे नौ लोग मारे गए जिसमें पांच इंजीनियर्स भी शामिल थे। इन द फैसिलिटी, फैसिलिटी का मतलब ये वहां पे जो सुविधा, मतलब ये स्थान, यहाँ पे इस स्थान की बात है जहां पे आग लगी। तो जहां ये आग लगी है वहां पे नौ लोग मारे गए, उसमें पांच इंजीनियर्स भी शामिल हैं। कहां पर? On the Telangana Andhra Pradesh border. तो ये जगह कहां पे स्थित है? तेलंगाना आंध्र प्रदेश की जो सीमा लगती है वहां पर ये स्थित है। At 900 megawatt capacity, capacity का मतलब क्षमता है, तो इस विद्युत संयंत्र की क्षमता कितनी है? 900 मेगावाट की क्षमता वाला था।
द प्लांट, इसी की बात कर रहा है श्रीशैलम की, on the left bank canal, canal का नहर होता है, तो ये जो बायां जो लेफ्ट जो बैंक है, किनारा है कैनल का, नहर का, ठीक है, ऑफ द कृष्णा, कृष्णा मतलब नदी का नाम है, इस कारण से देखो द का प्रयोग है, समझ गए। Is one of the biggest contributors, तो ये जो प्लांट है ये सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूटर है, जो भी मतलब विद्युत सप्लाई जहां से होती है उनमें से एक ये भी है to the Telangana state power generation corporation. तो ये वहां का एक, एक प्रकार से विद्युत वितरण निगम मान लीजिए। तो ये तेलंगाना राज्य के अंदर पावर जनरेशन कॉर्पोरेशन है, उसमें जिन, जिन संयंत्रों का योगदान है, जिनसे बिजली की आपूर्ति होती है, उन सबसे बड़े संयंत्रों में से एक संयंत्र ये भी है, श्रीशैलम प्लांट भी है। अनदर ब्रांच, तो लेफ्ट बैंक तो ये करता है, और जो एक और इसकी शाखा है वो सर्व करती है आंध्र प्रदेश को। आंध्र प्रदेश की भरपाई दूसरी ब्रांच से हो जाती है। तो यहां बात एक बार रिपीट कर देता हूं, 900 मेगावाट कैपेसिटी है, ठीक है। फिर कह रहा है कि जो प्लांट है लेफ्ट बैंक पर, जो, अ, कृष्णा नदी है, कृष्णा नदी के जो उत्तरी बैंक है, ठीक है, मतलब लेफ्ट बैंक है, बायां जो किनारा है, वो एक सबसे बड़े कंट्रीब्यूटर्स में से एक है जो कि तेलंगाना की बिजली आपूर्ति का काम करता है। और जो एक और ब्रांच है, एक और जो ब्रा-, यहाँ पे ब्रांच है वो सर्व करती है आंध्र प्रदेश को। अनदर के साथ में नाउन सिंगुलर ही आएगी क्योंकि एन लगा हुआ है, एन का मतलब एक है, एक है तो यहाँ पे नाउन सिंगुलर ब्रांच का प्रयोग है। सर्व इसीलिए है क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट बन गया है, तो वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए एस जोड़ना पड़ता है, ई एस जोड़ना पड़ता है, क्योंकि यहाँ तो ई ऑलरेडी था तो एस जोड़ दिया, सर्व्स आंध्र प्रदेश। आगे बढ़ते हैं। What makes the accident, what इसको देखकर ही मेक्स है, ठीक है। क्या वो चीज है जो इस एक्सीडेंट को और भी अधिक डिस्टर्बिंग बनाता है? डिस्टर्बिंग का मतलब व्यथित करने वाला, ठीक है। क्या वो चीज है जो इस एक्सीडेंट को, एक्सीडेंट के बारे में क्यों है, क्योंकि हमें पता लग गया श्रीशैलम प्लांट में दुर्घटना घटी उसकी बात कर रहे हैं। तो कौन सी वो चीज है जो कि एक्सीडेंट को और भी अधिक डिस्टर्बिंग बनाता है, वो क्या है? इज दैट, वो ये है कि it comes as another shock. It यह, कम्स यहां पे ऐसे पढ़िए पास्ट में आया, एज अनदर शॉक एक और एक शॉक के रूप में, एक और झटके के रूप में, in a season of disaster, जो एक ये सीजन चल रहा है विभीषिकाओं का, संकट का, उन संकट की घड़ी में एक और संकट यहां पे आ गया। समझ में आ गई बात? तो कह रहा है कि इस दुर्घटना को अधिक डिस्टर्बिंग क्या बनाता है? देखो दो चीजें हैं, वोट को देखकर मेक्स है, और अगर इस पूरे क्लोज को ले लिया जाए, what makes the accident more disturbing, ये पूरा क्लोज है वोट वाला, इसको देखकर इज है, ठीक है। वो ये है कि इट कम्स, इट को देखकर कम्स है, तो ये जो दुर्घटना हुई है ये उस मतलब ये एक और ऐसे शौक के रूप में आया है डिजास्टर्स के दौर में कि विभीषिकाएं, संकट, कोरोना वायरस तो चल ही रहा है, कोविड नाइनटीन, फिर उसके बाद में बहुत सारे यहाँ पे आग से संबंधित दुर्घटनाएं घटी हैं, ठीक है। बहुत सारे हमने आंध्र प्रदेश के संदर्भ में काफी सारे एक्सीडेंट्स हमने डिस्कस किए हैं एडिटोरियल्स के थ्रू, तो उनमें हमने देखा कि एक और यहाँ पे शौक देखने को मिला है। Industries and power plants in Andhra Pradesh, तो इंडस्ट्रीज और पावर प्लांट्स जो है आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में और तेलंगाना में।
तो इन तीन जगहों पे, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, तेलंगाना में, ये जो इंडस्ट्रीज और पावर प्लांट्स हैं, उद्योग हैं और जो बिजली के संयंत्र हैं, हैव बीन रैक्ड, ये सब क्या हुए हैं, रैक हुए हैं। रैक का मतलब क्या है, एनिहिलेट, डेसीमेट, डेस्ट्रॉय, डिमोलिश। वैसे रैक जो है, अगर आप इसको डिक्शनरी में सर्च करें तो इस नाम से सर्च करें, इसी का एक वेरिएंट है, इसी स्पेलिंग से पता लग जाएगा। रैक का मतलब है नाश कर देना, है ना, तबाह कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना, वो सब अर्थ है। तो कह रहा है कि इंडस्ट्रीज और पावर प्लांट जो हैं इन तीन जगहों पे, वो मतलब नष्ट हुए हैं कह सकते हो, उनका मतलब नुकसान हुआ है। किससे? एक्सीडेंट से, दुर्घटनाओं से। किस दौरान? इस कोविड नाइनटीन वैश्विक महामारी के दौरान। पेंडेमिक मतलब वैश्विक महामारी, ड्यूरिंग का मतलब के दौरान। इन श्रीशैलम, ये उस पावर प्लांट का नाम हो गया। द फायर, ये जो आग लगी उसकी बात कर रहा है। अपीयर्स, ऐसा लगता है, टू हैव स्टार्टेड कि ये आग शुरू हुई in a control panel during maintenance. Control panel जहां से भी इसको कंट्रोल किया जाता है पूरे संयंत्र को, उसका मेंटेनेंस का काम चल रहा था, वहां से आग लगनी शुरू हुई, है ना, ऐसा लगता है, प्रतीत होता है। रिपीट कर देता हूं, श्रीशैलम पावर प्लांट में जो ये फायर, ये जो आग लगी है, इसको देखकर अपीयर्स है, फायर सिंगुलर हो गया, तो ऐसा लगता है कि ये स्टार्ट हुई। अब टू लग गया तो टू में तो वी जीरो लगता, आप ये मत सोचना सिंगुलर तो हैज लगेगा, टू के साथ में हैज कभी नहीं आएगा। इसी कारण मैं कहता हूं कि वी जीरो कॉन्सेप्ट को समझिए। वी जीरो का मतलब होता है क्रिया का वह रूप जिसके साथ I N G आप अप्लाई कर सकते हो। चूंकि हैज के साथ तो I N G लग नहीं सकता, हैव में लग सकता है, इसलिए हैव को वी जीरो हमने मान लिया। तो ऐसा लगता है कि ये स्टार्ट हुआ एक कंट्रोल पैनल में, किस का, किस दौरान, मेंटेनेंस के दौरान। द विक्टिम्स, जो शिकार हैं इसके, वर अनेबल, वो असक्षम थे टू मेक एन एग्जिट। तो जो शिकार हुए हैं इसके, वो असक्षम थे, है ना, ये एबल नहीं हो पाए टू मेक एन एग्जिट मतलब, अ, बाहर निकलने में, एग्जिट करने में। थ्रू एन एस्केप, किस माध्यम से, थ्रू यहां पे माध्यम के लिए आ रहा है, किस माध्यम से, एक एस्केप टनल। एस्केप टनल मतलब जिस सुरंग के सहारे बचकर निकल सकते थे। टनल का मतलब सुरंग, एस्केप का मतलब बचना, एस्केप टनल का मतलब हो गया वह सुरंग जिससे बचकर निकला जा सकता था, तो उससे ये बच नहीं पाए। एंड वर ओवरवेल्म्ड, ओवरवेल्म्ड का मतलब यहां पे है कि काबू पा लिया आग ने उन पर, स्मोक ने, धुआं उन पर हावी हो गया। ओवरवेल्म का मतलब ओवरकम है, ओवर पावर है, रिप्रेस है, ठीक है। धुएं से ये घुटन हो इनको हो गई, धुएं ने, धुएं के द्वारा इन पर काबू पा लिया गया। While others at a different level could flee in time, जबकि जो बाकी लोग थे एट ए डिफरेंट लेवल, जो अलग किसी स्तर पे थे, अलग किसी जगह पे थे, कुड फ्ली, वो मतलब भाग सके। फ्ली का मतलब होता है रन अवे। और खास बात इसकी ये है कि फ्ली के साथ में हम अवे का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है ना, फ्ली के साथ में अवे नहीं लगता है, तो फ्ली में अवे नहीं लगेगा, रन में अवे लगता है, क्योंकि रन अवे बराबर ही फ्ली होता है, तो फ्ली में ऑलरेडी अवे शामिल है। तो वो समय रहते, इन टाइम का मतलब समय रहते वो निकल के भाग, भाग निकल सके। तो जो शिकार हुए, पीड़ित हुए, जो मरे हैं इसमें, वो मतलब एस्केप टनल के द्वारा एग्जिट नहीं हो सके, बाहर नहीं निकल सके, और धुआं उन पर हावी हो गया, मतलब धुएं से वो उनका दम घुट गया और मर गए वो। जबकि दूसरे जो लोग थे किसी और स्तर पर, मतलब कहीं और जगह पे वो जो थे, वो मतलब समय रहते वहां से भाग सके, ये कहना चाहता है।
आगे देखिए, going by official accounts, go by का मतलब होता है किसी चीज के अकॉर्डिंग अगर देखें, है ना, अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल अकाउंट समझ लीजिए। तो अगर ऑफिशियल अकाउंट, अकाउंट का मतलब यहाँ पे पूरी जानकारी, रिपोर्ट, जो भी ऑफिशियल जानकारी मिली है उसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो क्या हुआ, द स्मोक, ये जो धुआं था, देखो एक तो स्मोक होता है, एक स्मोग होता है। स्मोक जो होता है वो स्मोक प्लस फॉग से बनता है, है ना, इसमें स्मोक भी होता है और इसमें फॉग भी होता है। तो स्मोक प्लस फॉग मतलब कोहरा भी हो धुआं भी हो, ये ज़्यादा घातक होता है शरीर के लिए, उसको स्मोक बोलते हैं। तो कह रहा है कि गोइंग बाय ऑफिशियल अकाउंट्स, तो ऑफिशियल अकाउंट्स के अनुसार अगर देखें तो जब स्मोक मेड इट डिफिकल्ट, तो जो धुआं है उसने मुश्किल कर दिया, even for rescue personnel, personnel का मतलब कर्मचारी है, रेस्क्यू का मतलब बचाने वाले, जो बचाव कर्मी होते हैं उनको रेस्क्यू पर्सनल बोलते हैं। तो जो धुआं है उसने मुश्किल कर दिया किसके लिए, यहां तक कि बचाव कर्मियों के लिए भी, to enter the four storied structure, four storied चार मंजिला स्ट्रक्चर, ये जो इमारत थी जहां पर ये काम चलता था, उनमें प्रवेश करने से इनको भी रोक दिया। एंटर का मतलब क्या होता है, एंटर का मतलब गो इनटू है। अब वैसे ही बात है जैसे रन के साथ अवे नहीं लगता, वैसे एंटर में इनटू नहीं लगता क्योंकि इसका मतलब ही गो इनटू होता है। तो ऑलरेडी इसमें इनटू शामिल है, इसलिए एंटर में हम इनटू नहीं लगाते हैं, ठीक है। तो चार मंजिला इमारत में ये घुस नहीं सके, प्रवेश नहीं कर सके। रिपीट कर देता हूं, अगर आप ऑफिशियल अकाउंट्स के अनुसार देखें, जो भी ऑफिशियल सूचना मिली है, जो रिपोर्ट जानकारी मिली है, उसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो स्मोक ने जो धुआं था वो इतना ज्यादा था कि इसने जो बचाव कर्मी थे उनके लिए भी मुश्किलें खड़ी कर दी कि बचाव कर्मी भी चार मंजिला इमारत में घुस नहीं सके। मोरओवर, इससे भी ज्यादा अगर बात करें, इससे भी अधिक, तो videos made by staff present at a spectacle. Spectacle का मतलब दृश्य या नजारे को बोलेंगे। तो इससे भी ज्यादा वीडियोज, जो वीडियोज मेड बनाए गए किसके द्वारा, बाय स्टाफ प्रेजेंट, स्टाफ जो कि वहां प्रेजेंट था। अच्छा, प्रेजेंट स्टाफ होता तो क्या करते, वर्तमान स्टाफ। प्रेजेंट का प्रयोग अपने स्टाफ के बाद में किया तो इसका मतलब उपस्थित। तो याद रखिएगा कि जब प्रेजेंट का प्रयोग नाउन से पहले करोगे तो उसका मतलब वर्तमान होगा, ठीक है, एग्जिस्टिंग होगा। और अगर आप करोगे प्रेजेंट का प्रयोग नाउन के बाद उसका मतलब उपस्थित होगा, ठीक है। तो यहां पे उपस्थित। तो इससे भी ज्यादा जो वीडियोस बनाए गए किसके द्वारा, उस स्टाफ के द्वारा, उन सदस्यों के द्वारा जो वहां पे मौजूद थे। A spectacle of a small fire, तो जो एक दृश्य था, एक छोटी सी आग लगी थी, रैपिडली बहुत तेज गति से, रैपिडली मतलब स्विफ्टली, एनगल्फिंग का मतलब निगलना, स्वेलोइंग, ठीक है। तो ये जो छोटी सी आग लगी थी वो बहुत तेज गति से निकल गई द वर्किंग एरिया जहां पर वो काम हुआ करता था, कार्य क्षेत्र उस पूरे को। ट्रैपिंग द पर्सनल, ट्रैपिंग का मतलब फंसाना, जाल में फंसाना, और ये इनको ट्रैप कर लिया, ये भी फंस गए जो कर्मी वहां पे कर्मचारी थे। And leaving little room, little का मतलब पढ़ेंगे नो, क्योंकि इससे पहले ना ए है ना द है, इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं। रूम का मतलब जगह है, और मनूवर, मनूवर से मतलब है स्ट्रेटजेम, गैम्बिट, प्लान, स्कीम, चाल को बोलते हैं। प्लान आप यहां पे समझ लो, योजना समझ लो, और कोई भी योजना वो बना पाए उनके लिए उनके पास जगह ही नहीं बची है ना, कुछ भी वो सोच पाए ऐसा उनके पास समय ही नहीं बचा। तो रिपीट करूं अगर मैं, इससे भी ज्यादा जो वीडियोस बनाए गए स्टाफ स्टाफ के द्वारा। अच्छा, यहाँ पे प्रेजेंट थोड़ा सा अलग है भाई, प्रेजेंट यहाँ पे वर्ब के रूप में काम कर रहा है, मैंने तो बताया था वो थोड़ा अलग था। यहाँ पे प्रेजेंट वर्ब के रूप में काम कर रहा है, इसका ये सब्जेक्ट है और ये यहाँ पे इसकी वर्ब है, ठीक है, सॉरी फॉर that. तो ये कह रहा है इससे भी ज्यादा जो वीडियोस बनाए गए स्टाफ के द्वारा, वो वीडियोस प्रेजेंट करते हैं, वो वीडियोस प्रस्तुत करते हैं, दिखाते हैं क्या, एक स्पेक्टेकल, एक दृश्य। अब स्पेक्टेकल में अगर एस जोड़ दोगे आप, स्पेक्टेकल्स तो चश्मा मतलब हो जाएगा इसका, चश्मा कहेंगे, ग्लासेज जो होता है वही स्पेक्टेकल्स, स्पेक्टेकल का मतलब दृश्य होता है, नाउन संबंधी एरर में प्रश्न पूछ सकते हैं आपसे। तो इससे भी ज्यादा जो वीडियोज जो कि स्टाफ के द्वारा बनाए गए, वो वीडियोज यहां पे प्रस्तुत करते हैं एक दृश्य। किसका दृश्य? एक छोटी सी आग का जो काफी तेज गति से वर्किंग एरिया को निगल रही थी और साथ में यहाँ पे उन जो काम करने वाले लोग थे, पर्सनल थे, उनको यहाँ पे ट्रैप कर रही थी और इस प्रकार से उनके प्लान करने के लिए कोई जगह छोड़ी ही नहीं, कोई योजना बना सके इतना उनको जगह नहीं दी। Telangana has instituted a CID inquiry. Telangana ने क्या किया? इंस्टीट्यूट मतलब स्थापित करना है, तो सीआईडी इंक्वायरी की बात इन्होंने कर दी है और आदेश दे दिए हैं कि सीआईडी के द्वारा ये पता लगाया जाएगा आग कैसे लगी। अपार्ट फ्रॉम का मतलब होता है से अलग, है ना, अपार्ट फ्रॉम का मतलब इसके अलावा। The plant operators own probe, probe का मतलब भी इन्वेस्टिगेशन होता है, प्रोब का मतलब होता है इन्वेस्टिगेशन। और इसमें जो प्रेपोजिशन लगता है वो याद रखिएगा इनटू लगता है। अगर आगे आपको दे रखा होता कि प्रोब किस चीज की है, अगर आगे आपको ये दे रखा होता कि प्रोब किस चीज की है तो इनटू लगता। तो तेलंगाना ने यहाँ पे सीआईडी इंक्वायरी की बात कही है और इसके अलावा प्लांट, मतलब किसके अलावा, प्लांट ऑपरेटर, जो भी प्लांट को चलाने वाला जो व्यक्ति है, जो जो भी एक सिस्टम चलाता है उसको, उसने खुद ने तो जांच की बात कही है कि हम जांच करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे तेलंगाना राज्य ने क्या कर दिया है, सीआईडी इंक्वायरी की बात भी कह दी है। बट एन एक्सटर्नल और टेक्निकल ऑडिट, ऑडिट का मतलब इन्वेस्टिगेशन, ये जांच ही है, लेकिन एक बाहरी तकनीकी जांच with no conflicts of interest, जिसमें कोई हितों का टकराव ना हो। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब होता है हितों का टकराव, ठीक है। यो नहीं कहें कि भाई आ, हम ही जांच करवाएंगे, हमारी बात ही सुननी पड़ेगी, हम इसकी क्यों सुने, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये कह रहा है लेकिन जो एक बाहरी तकनीकी जांच है जिसमें कोई हितों का टकराव नहीं हो, तो वो जांच जो है क्या कर सकती है, कुड यहां पे संभावना बता रहे हैं, बेटर सर्व द ऑब्जेक्टिव, जो भी आपका उद्देश्य है, उद्देश्य क्या है ये पता लगाना कि आग किस कारण से लगी, ताकि हम आगे से सावधानी बरत सकें। तो ये उस पर्पज को, उस ऑब्जेक्टिव को बेटर सर्व कर सकता है, अधिक बेहतर तरीके से उसके लिए आपके लाभदायी हो सकता है। आइडेंटिफाइंग लैकुने, लैकुने क्या है? लैकुने लैकुना का प्लूरल है। अगर मैं यहीं तक का पार्ट छोड़ देता हूं इसके अंदर ए तक का ही, तो ये सिंगुलर है, ई जोड़ दिया तो ये प्लूरल बन गया। ऐसा ही एक एग्जांपल होता है larva, L A R V A, larva में ई जोड़ते हैं लार्वे प्लूरल बन जाएगा। फॉर्मूला, फॉर्मूला में ई जोड़ देंगे तो फॉर्मूला प्लूरल बन जाएगा। लैक्यूना क्या होता है? गैप को बोलते हैं, नथिंगनेस को, हीटस को, वॉइड को, ये छिपा हुआ है थोड़ा सा। गैप लिख सकते हैं, स्पेस लिख सकते हैं, नथिंगनेस लिख सकते हैं, ठीक है, वॉइड कह सकते हैं, गैप, अंतराल।
आइडेंटिफाइंग लैकुने मतलब इस पहचान में, पहचानना, क्या पहचानना कि क्या गैप रह गया, क्या कमी रह गई, to stop a future, uh, catastrophe, ताकि क्या कर सकें, रोक सकें अ फ्यूचर, भविष्य में, कैटेस्ट्रॉफी मतलब आपदा, डिजास्टर, विभीषिका, संकट, क्राइसिस, ठीक है, भविष्य की किसी ऐसी घटना को रोक सकें। तो यहाँ पे कह रहा है लेकिन अगर कोई, अ, बाहरी तकनीकी जांच जो है जिसमें कोई हितों का टकराव ना हो, वो मतलब आपके ऑब्जेक्टिव को यहाँ बेटर सर्व कर सकता है और उन चीजों को पहचानने में मदद कर सकता है ताकि आप भविष्य में ऐसी किसी विभीषिका को रोक सकें, संकट को रोक सकें। इट कैन डिटरमिन, डिटरमिन होता है पता लगाना, है ना, डिटरमिन का मतलब होता है पता लगाना। It can determine why the victims could not make a safe exit. अब ये जो है ये निर्धारित कर सकता है, ठीक है, डिटरमिन का निर्धारित करना, वाई द विक्टिम्स की क्यों वो पीड़ित लोग जो हैं, पीड़ित मतलब जो भी मर गए हैं, जिनको चोटें आई हैं, could not make a safe exit, क्यों वो सेफ तरीके से एग्जिट नहीं हो सके, क्यों मतलब कुड जो है कैन का पास्ट और एबिलिटी कैपेसिटी के लिए बता रहा है कि क्यों ये सुरक्षित तरीकों से एग्जिट नहीं हो सके as per standard procedure. As per मतलब के अनुसार, स्टैंडर्ड का मतलब जो भी मानक सेट होते हैं, प्रोसीजर का मतलब तौर तरीके, कार्यविधि जो भी है। तो ये कह रहा है अब अगर ये जांच अगर हो जाती है तो ये इससे पता लग सकता है, निर्धारित कर सकता है कि क्यों जो पीड़ित लोग थे वो सुरक्षित तरीके से बाहर नहीं निकल सके स्टैंडर्ड प्रोसीजर के अनुसार। समझ गए? आगे देखिए, large hydro electric power plants, बड़े-बड़े जो जल विद्युत संयंत्र है, आर यूजुअली बिल्ट, वो सामान्यतः बनाए जाते हैं। ये पैसिव हो गया आर के साथ थर्ड फॉर्म, ये एडवर्ब हो गया सामान्यतः। Well below surface level, surface level से काफी नीचे, बिलो लेवल में नीचे होने के अर्थ को व्यक्त करता है। बिलो का ऑपोजिट जो होता है वो अबव होता है, ठीक है। तो कह रहा है कि बड़े-बड़े जो जल विद्युत संयंत्र हैं वो सामान्यतया बहुत नीचे बनाए जाते हैं सरफेस लेवल, सतही स्तर पे, सतही स्तर से। वेयर जहां पे जनरेशन मतलब बिजली का उत्पादन, कंट्रोल नियंत्रण, ट्रांसमिशन प्रसारण, इक्विपमेंट का मतलब होता है, अ, जो उपकरण है, इक्विपमेंट का प्लूरल इक्विपमेंट ही बनता है, इक्विपमेंट्स नहीं बनता है, ठीक है। आर लोकेटेड, जहां पर ये स्थित होते हैं, समझ गए। तो नीचे सरफेस लेवल से नीचे क्या होता है, कुछ इक्विपमेंट होते हैं। कौन से इक्विपमेंट? जो जनरेट करते हैं, कंट्रोल करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं, अ, सप्लाई को, मतलब सब, अ, मतलब इन जो बिजली बनाई है आपने उन चीजों का जनरेशन, कंट्रोल और ट्रांसमिट करने का काम करते हैं, वो उपकरण वहां पे लोकेटेड होते हैं, स्थित होते हैं। हैंडलिंग, टैकल करना, अ फायर बिकम्स कॉम्प्लिकेटेड, किसी भी आग को टैकल करना बिकम्स हो जाता है कॉम्प्लिकेटेड, जटिल, कॉम्प्लेक्स। इन सच सर्कमस्टेंसेज, ऐसी परिस्थितियों में किसी भी आग को टैकल करना ऐसी परिस्थितियों में काफी जटिल हो जाता है। एंड सेफ्टी फीचर्स, और सुरक्षा संबंधी जो भी फीचर्स हैं, have to be extremely reliable, वो होने ही चाहिए। हैव टू मतलब ये एक अंडर कंपल्सन है, बाध्यता है, वो होने ही चाहिए। क्या? एक्सट्रीमली, बहुत ज्यादा, रिलायबल, भरोसे के लायक। रिलायबल एडजेक्टिव है क्योंकि ए बी एल ई से एंड हो रहा है, ठीक है।
तो कह रहा है किसी भी फायर, अब ये ए फायर इसलिए कि कोई भी आग, एनी के अर्थ में ए लग जाता है, ठीक है, किसी भी आग का, कोई भी आग जो है वो कॉम्प्लिकेटेड बन जाती है ऐसी परिस्थितियों में, और जो सेफ्टी फीचर्स है, सुरक्षा संबंधी जो भी, अ, फीचर्स हैं, विशेषताएं हैं, उनको मतलब काफ़ी ज़्यादा भरोसे के लायक होना ही चाहिए। आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड्स, अब ये कोई इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक्स कुछ ऐसा होता है, तो ये एक स्टैंडर्ड सेट है, मानक सेट है आई ट्रिपल ई के द्वारा फॉर सबस्टेशन फायर, है ना, प्रोटेक्शन, है ना, सब स्टेशन फायर प्रोटेक्शन, मतलब कोई स्टेशन है, पावर प्लांट है, वहां पे कुछ आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड्स होते हैं। Issued a quarter century ago, ये कब इश्यू किए, कब जारी किए गए थे? 25 सालों पहले। अ क्वार्टर का मतलब एक बटा चार, सेंचुरी अगो मतलब 25 सालों पहले। ले डाउन, अब ये क्या करते हैं, ये स्टैंडर्ड जो है वो यहाँ पे फॉर्मुलेट करते हैं, निरूपित करते हैं। ले डाउन का निरूपित करना, नियम आदि बनाना, क्या नॉर्म्स, नियम, किसके लिए? For fixed and portable ventilation system. Fixed का मतलब बिल्कुल स्थिर, पोर्टेबल का मतलब जिसे आप मूव कर सके, मूवेबल, जिसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सके, ट्रांसपोर्टेबल, ठीक है। तो ये निर्धारित करते हैं नियमों को फिक्स्ड और पोर्टेबल वेंटिलेशन सिस्टम्स के लिए। वो सिस्टम्स, अभी दैट रिलेटिव प्रोनाउन है तो इसका संपर्क मतलब संबंध इससे होगा, जो कि क्या कर सकता है, कैन रिमूव हैवी स्मोक, जो भारी धुआं को, धुएं को हटा सकता है, जैसा कि देखा गया श्रीशैलम में, श्रीशैलम पावर प्लांट में। आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड जो बनाए गए हैं सब स्टेशन फायर प्रोटेक्शन के लिए, जो 25 सालों पहले जारी किए गए थे, लागू किए गए थे, ये स्टैंडर्ड्स यहाँ पे वो नियम बनाते हैं या निरूपित करते हैं फिक्स्ड और पोर्टेबल वेंटिलेशन सिस्टम। वेंटिलेशन समझते हो, रोशनदान, जहां से धुआं वगैरह निकल सके। तो इन स्टैंडर्ड में, इन नियमों में ये लिखा होता है, सारे नियम बनाए गए हैं कि कुछ ऐसा सिस्टम बनाया जाए जहां पे भी ऐसे संयंत्र हो जहां पे आसानी से वेंटिलेट हो सके, जहां से आसानी से धुआं वगैरह निकल सके बाहर, ठीक है। वो क्या कर सकता है, अगर ऐसे सिस्टम होंगे तो वो धुएं को, भारी धुआं जो होता है उसको रिमूव कर सकते हैं, जैसा कि श्रीशैलम में भारी धुआं देखा गया, जो कि वहां से वेंटिलेशन का सिस्टम नहीं होगा, इस कारण से वो धुआं वहीं पर रह गया और वहां के जो पर्सनल थे वो मारे गए। आगे देखो, use of fire retardant materials. Fire retardant materials का मतलब है ऐसे मटेरियल्स जो कि फायर की इंटेंसिटी को कम करने के काम आते हैं, या फिर कहें कि आग काफी ज्यादा लगी हुई है, उसको उस आग की जो स्पीड है कि तेजी से ना फैले, उसको कम करने के काम आते हैं, उसको बोलते हैं फायर रिटार्डेंट मटेरियल्स। तो इनका इस्तेमाल, इन मटेरियल्स का इस्तेमाल यूज सब्जेक्ट है, किसमें, कंस्ट्रक्शन में। ड्यूअल एग्जिट्स, ड्यूअल का मतलब दोहरा, एक डी यू ए एल होता है और एक डी यू ई एल होता है। जो डी यू ई एल होता है वो लड़ाई को बोलते हैं, द्वंद्व को बोलते हैं, युद्ध को बोलते हैं। ये डी यू ए एल दोहरा होता है, ड्यूअल सी मोबाइल्स जो होते हैं उसकी बात। ड्यूअल मतलब एग्जिट भी दो दो हो, ठीक है भाई, आप इधर से भी एग्जिट हो सके तो इधर से भी हो सके, ड्यूअल एग्जिट्स हो।
Easy vertical space routes, easy मतलब आसानी से, वर्टिकल मतलब सीधा, एस्केप रूट मतलब बचने वाले मार्ग हो, यूजिंग स्टेयर केसेस, सीढ़ियां, सीढ़ियों का इस्तेमाल करते हुए, एंड अलार्म सिस्टम्स, और आग लग जाए तो अलार्म बजने लग जाए, ये सारे के सारे सेफ्टी कोड्स के हिस्से हैं, जो भी सुरक्षा संबंधी नियम होते हैं उनका हिस्सा होते हैं कि एक तो वहां पे फायर अलार्म होनी चाहिए, आग लगे तो अलार्म बज जाए ताकि समय रहते वहां से बचा जा सके। साथ में वहां पे एग्जिट के लिए ड्यूअल एग्जिट होने चाहिए। साथ में वहां पे क्या होना चाहिए कि सीढ़ियों का इस्तेमाल करते हुए सीधा रास्ता हो बच निकलने का। ऐसी चीजें जो हैं वो यहाँ पे सेफ्टी कोड्स में आती हैं, सभी उसी का हिस्सा होती हैं। आगे देखो, whether these features were available. अब यहाँ पे वेदर के द्वारा ये प्रश्न पूछ रहा कि क्या ये विशेषताएं वहां पे थी, क्या वहां पे फायर अलार्म थी, क्या वहां पे ड्यूअल एग्जिट था, क्या वहां पे स्टेयर केसेस के द्वारा बच निकलने का रास्ता था। तो whether these features were available in the Telangana power plant, तो तेलंगाना का जो श्रीशैलम पावर प्लांट है, क्या यहाँ ऐसी विशेषताएं थी, एंड if they वर, और अगर थी, why the personnel could not use them, तो क्यों जो कर्मचारी हैं वो इनका इस्तेमाल नहीं कर सके, टू क्विकली एस्केप, है ना, जल्दी से बच निकलने के लिए, किससे, इन्फर्नो। इन्फर्नो क्या होता है, ब्लेज, फ्लेम्स, फायर, कॉन्फ्लेग्रेशन, बहुत बड़ी भीषण आग जो होती है उसको इन्फर्नो बोलते हैं। शुड बी इन्वेस्टिगेटेड, इस बात का क्या होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, पैसिव वॉइस है, मॉडल के साथ बी प्लस थर्ड फॉर्म, इस बात की जांच पड़ताल होनी चाहिए। रिपीट कर देता हूं, तो क्या ये विशेषताएं अवेलेबल थी, फीचर्स को देखकर वर है तेलंगाना पावर प्लांट में, और अगर ये अवेलेबल थी तो क्यों जो पर्सनल थे वो यूज नहीं कर सके, ठीक है, अभी पर्सनल कुड नॉट यूज, ये इसका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का वर्ब हो गई। क्विकली एस्केप द इन्फर्नो, अब ये जो पूरी कहानी है यहां तक की, इसके लिए दे रखा है शुड बी इन्वेस्टिगेटेड कि क्यों वहां के कर्मचारी इनका इस्तेमाल नहीं कर सके ताकि इस भीषण आग से जल्दी से बच सकते, बच सकें, इस बात की जांच की जानी चाहिए। द डैम फायर, अब ये डैम फायर, ये जो यहां पे आग लगी है इसकी बात कर रहा है, इज प्राइमरीली मतलब प्राथमिक रूप से द स्टेट गवर्नमेंट्स रेस्पॉन्सिबिलिटी। ये जो आग लगी है यहाँ पे, है ना, इस पावर प्लांट में आग लगी है, ये प्राथमिक रूप से स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। But the centre should take the opportunity, लेकिन केंद्र सरकार को भी यहाँ पे take the opportunity to review safety in places, उनको भी यहाँ पे ऐसा मतलब क्या कहें कि इस अवसर में उनको भी इन्वॉल्व होना चाहिए। किसके लिए, रिव्यू करने के लिए, फिर से देखने के लिए कि क्या सुरक्षा संबंधी चीज़ें स्थित हैं इन प्लेसेस का मतलब यहाँ पे यूँ मान लीजिए कि क्या सुरक्षा संबंधी जो मापदंड है उनका सही तरीके से फॉलो किया जा रहा है, इस्तेमाल हो रहा है कि नहीं। जैसे कि सच एज उदाहरण देने के लिए यूज होता है, जैसे कि झारखंड में, झारखंड क्या है? जहां पे extensive underground coal field fires, जहां पे एक्सटेंसिव काफी विस्तृत अंडरग्राउंड ग्राउंड से नीचे कोल फील्ड फायर, कोयले के जो आग हैं, कोयले के फील्ड के जो आग हैं, हैव अफेक्टेड, उन्होंने प्रभावित किया रिमोट कम्युनिटीज, दूर के जो क्षेत्र हैं उनको भी। ऐसा नहीं राज्य का ही मामला है, राज्य के आग कहीं और दूर भी प्रभावित करती हैं, इसलिए यहाँ पे एग्जाम्पल झारखंड का दिया है। तो कह रहा है कि जो आग लगी है, मतलब जो ऐसी आग जो होती है वो प्राथमिक रूप से राज्य सरकार की जिम्मेदारी होती है, लेकिन यहाँ केंद्र सरकार को भी इस अवसर को लेना चाहिए किस रूप में कि आप ये देखें, रिव्यू करें कि जो सेफ्टी मेजर्स होने चाहिए, सेफ्टी के मापदंड होने चाहिए, क्या प्रभावी रूप से वहाँ पे लगे हुए हैं कि नहीं। जैसे कि झारखंड में जहाँ पे कोल फील्ड फायर्स जो हैं, आ, जो कोयले के जो मैदान थे वहाँ पे आग लगी अंडरग्राउंड, उसने प्रभावित किया दूर दराज के कम्युनिटीज़ को, समुदायों को। India loses many lives to fires each year. Bharat हर साल बहुत सारे जीवन खो देता है आग के कारण। तो ये लाइव्स किसके कारण जाती है? आग के कारण जाती है। तो आग से बहुत सारे लोग मरते हैं भारत में हर साल। At 12,748 accidental deaths in 2018, 2018 में दुर्घटना स्वरूप 12,748 लोग मर गए थे। ठीक है, नियरली डबल, लगभग दुगना है the number caused by forces of nature, वो संख्या जो कि प्राकृतिक घटना के कारण मरते हैं लोग, उसकी बजाय ये संख्या दुगनी है। किसके अनुसार है? ये एनसीआरबी के कोई आंकड़े हैं, उनके अकॉर्डिंग ये बताए गए हैं। Only a rigorous adherence, rigorous का मतलब स्ट्रिक्ट है, स्ट्रिंजेंट है। रीगरस से मतलब है स्ट्रिक्ट, या फिर क्या कह सकते हो स्ट्रिंजेंट, बहुत ही सख्त कठोर को बोलते हैं रीगरस। ठीक है, एडहेरेंस का मतलब होता है पालन करना, है ना, ओबे, ओबे करना। एडहेयर टू लगता है, ये बताया हुआ है मैंने आपको। एडहेयर से एडहेरेंस बना है, एडहेयर टू, इसी को स्टिक टू भी बोलते हैं, ठीक है, इसी को ही कंप्लाई विद भी बोलते हैं, ठीक। तो ये कह रहा है कि एक अगर सख्ती से अगर पालन किया जाए सेफ्टी कोड्स का, सुरक्षा संबंधी नियमों का, तो वही क्या कर सकता है, रिड्यूस कर सकता है, कम कर सकता है किसको, दिस शॉकिंग टोल, ये जो आश्चर्यजनक मरने वालों की संख्या, टोल का मतलब है मरने वालों टोटल संख्या, तो इस संख्या को कम कर सकता है अगर सख्ती से सुरक्षा संबंधी नियमों का पालन किया जाए तब। ठीक है, तो ये आपका आज का एडिटोरियल था। बात करेंगे रिवीजन की। रैक मैंने बताया था, आर ए सी के से इसको पढ़ सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे एफ्लिक्ट हो जाएगा रैक का, एफ्लिक्ट इसका मतलब है वही पीड़ित करना या फिर नष्ट करना, ठीक है, एनहिलेट करना, ये सब मीनिंग होते हैं इसके। तो एक नंबर को जोड़ेंगे सी से। दो नंबर फ्ली है, फ्ली का बताया रन अवे, एक खास बात भी बताई कि अवे फ्ली में नहीं आता क्योंकि रन के साथ अवे ऑलरेडी जुड़ा हुआ है, तो फ्ली का मतलब रन अवे अगर है तो फ्ली के अंदर ही अवे समाहित है, तो डी। लैकुना, लैकुना का मतलब गैप होता है, अंतराल होता है।
कमी कह सकते हो। फिर ले डाउन, इसका मतलब निरूपित करना होता है, नियम आदि बनाना होता है, तो चार नंबर को जोड़ देंगे ई से। और पाँच नंबर मनूवर, मनूवर का मतलब कोई भी योजना, चाल, तिकड़म, युक्ति, इन सबको बोलते हैं। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका। आगे देखिए रिवीजन की बात करें, ये बेसिर पैर की बात है। कई बार बोलते हैं ना नॉनसेंस बात है, बेसिर पैर का मतलब कोई टांग पूंछ ही नहीं है, कुछ मतलब लॉजिक ही नहीं है उस बात में, तो उसको बोलते हैं पॉपीकॉक। एक नया वर्ड आपको मिल रहा है, तो दिस इज पॉपीकॉक। और मैं विश्वास नहीं करता, कोई भी काम नहीं करता, इसका मतलब डोंट या डजेंट लगेगा, है ना, आई के साथ डोंट लगता है, I do not believe it, ठीक है। This is poppycock and I do not believe it, ये बिल्कुल बेसिर पैर की बात है और मैं इस पर विश्वास नहीं करता। This is poppycock and I do not believe it. कोई भी प्रधानाचार्य द्वारा दिए गए पेचीदा बयान को नहीं समझ सका। पेचीदा मतलब यहां पे एनिग्मेटिक लिया गया है एक वर्ड, है ना, एनिग्मेटिक। तो कोई नहीं समझ सका, कोई भी, कोई भी काम नहीं कर सका, तो कुड और नॉट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। जैसे नबडी कुड अंडरस्टैंड, चूंकि ये नबडी तो नोट में आ ही गया, ऑलरेडी नेगेटिव हो गया, तो नोट लगाने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज यहाँ नोट लगता। तो नबडी कुड अंडरस्टैंड क्या, द एनिग्मेटिक स्टेटमेंट, पेचीदा बयान किसके द्वारा दिया गया, प्रिंसिपल के द्वारा। तो nobody could understand the enigmatic statement given by the principal. फिर है उसको मेरे प्रश्नों के द्वारा उलझा दिया गया। यहां पे भी एक अच्छा वर्ड आपको मिलेगा, फ्लमक्स। उलझा दिया गया, ये पैसिव वॉइस है, किसी के कोई काम कर दिया गया तो वो पैसिव वॉइस होगा, was were plus third form से बनता है, सेकंड फॉर्म का पैसिव बनाते हैं। तो he was flummoxed by my questions, वह हतप्रभ रह गया, वह उलझा दिया गया बाय माय क्वेश्चंस, मेरे प्रश्नों के द्वारा, ठीक है। इस प्रकार से पैसिव वॉइस बनाया इसका। बात करेंगे प्रेपोजिशन की, तो the committee consisted of, consist के साथ में ऑफ लगता है, याद रखेंगे। और एक बात और याद रखेंगे कि कंसिस्ट ऑफ बराबर कंप्राइज लिखा जा सकता है, कंप्राइज में कुछ नहीं जुड़ेगा जब तक कि ये पैसिव वॉइस में नहीं है। अगर ये पैसिव वॉइस में आ जाता है तो इसमें फिर ऑफ लगता है। दूसरा है he has thrice been convicted of, convict में ऑफ लगता है, कन्विक्ट ऑफ का मतलब दोषारोपण करना, तो उसे तीन बार जालसाजी का दोषी पाया गया है, जालसाजी या धोखे का आरोप उस पर लगाया गया है। I can not cope with, cope with का मतलब कदम से कदम मिलाकर चलना, सामंजस्य बिठाना, तालमेल बिठाना, तो मैं इतनी मतलब बहुत सारी समस्याओं के साथ तालमेल नहीं बिठा सकता, ये कहना चाहता है। तो ये था आज का एडिटोरियल। मिलेंगे कल शाम पाँच बजे। जो बच्चे लाइव हैं जरूर से लाइक कर दें, शेयर कर दें सेशन को। मिलते हैं कल शाम पाँच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स अ लॉट।